अभिनंदिता माथुर आम आदमी पार्टी की तरफ से हमारे साथ बनी हुई हैं। अभिनंदिता जी, आज आप शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं, दिल्ली में महारैली का आयोजन कर रहे हैं और दिल्ली की जनता को मैसेज देने की कोशिश की जा रही है इस महारैली के जरिए। लेकिन अगर आपको अध्यादेश की लड़ाई लड़नी है तो असली शक्ति आपको Congress से ही मिलेगी। Congress अगर आपके साथ नहीं आई तो फिर ये जो शक्ति प्रदर्शन किया जा रहा है, ये जो मुहिम विपक्षी दलों के साथ अलग-अलग नेताओं से मिलने की आप कर रहे हैं, वो सब बेकार हो जाएगी। तो जो असली लड़ाई है वो Congress को साथ लाने की है, उसमें कामयाब होंगे कि नहीं होंगे, क्योंकि वो अभी कोई जवाब नहीं दे रहे हैं, किसी तरह से कोई जवाब नहीं है इस मुद्दे को लेकर कि हम आम आदमी पार्टी का साथ देंगे कि नहीं देंगे।
नमस्कार। देखिए, ये बात तो आपको Congress से पूछनी होगी, मैं इस बारे में ज्यादा बात नहीं करना चाहूंगी इस समय, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े और मुद्दे हैं देश के सामने। ये एक, अ, अ, इसको मिनिमाइज कर देंगे हम जो प्रॉब्लम है अगर हम इस प्रकार से सिर्फ Congress और आम आदमी पार्टी या विपक्ष साथ आएगा या नहीं उस तरह की बात करेंगे। आज बहुत बहुत गंभीर समस्या है देश के सामने और स्पेशली महिलाओं के सामने, स्पेशली पीड़ित लोगों के सामने, स्पेशली उन लोगों के सामने जो जनतंत्र में बिलीव करते हैं, क्योंकि ये बात स्पष्ट है कि जिस तरह से बीजेपी एक एक करके एक एक करके हर प्रकार से एक डेमोक्रेसी की हत्या कर रही है, देश के बेसिक स्ट्रक्चर की हत्या कर रही है और बहुत बेशर्मी से आगे बढ़ी चली जा रही है, मतलब अपने, अपने गेन्स के लिए, अपने, अ, अपनी सत्ता के लिए जिस प्रकार से बीजेपी बाकी सारी चीजों को नजरअंदाज करते हुए, सारी चीजों से, अ, अपनी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ के, अपने राजधर्म से मुंह मोड़ के जिस प्रकार से चल रही है, समस्या देश में वो है। आम आदमी पार्टी इंपॉर्टेंट नहीं है, Congress इंपॉर्टेंट नहीं है, एक नेता इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट इस समय देश है। और वही संकल्प लेके आज हम लोग इकट्ठा हो रहे हैं। ये आप भी मुझे लगता है शायद दिल्ली में या दिल्ली के आसपास रहते होंगे, बाकी लोग भी जो दिल्ली में रहते हैं, ये बहुत जरूरी है कि हम सब ये समझ पाएं कि आखिर ये ऑर्डिनेंस क्या है, किस प्रकार से इस ऑर्डिनेंस ने दिल्ली की जनता के हक को एकदम खत्म कर दिया और किस तरह से ये जो है बहुत एक खतरनाक प्रेसिडेंट है। हम अपनी लड़ाई को हर लेवल पे लड़ेंगे। देखिए, इसमें बात सिर्फ आम आदमी पार्टी, Congress या उस प्रकार से नहीं है, बात मेन ये है कि ये जो हक लिए गए हैं वो दिल्ली की जनता के लिए गए हैं और ये आवाज जो उठा रहे हैं, जो एक लाख लोग हम बोल रहे हैं कि इकट्ठे होंगे, वो कोई किराए के लोग नहीं हैं, वो दिल्ली के लोग हैं। उनमें से कई सारे हमारे कार्यकर्ता हैं, आप यकीन मानिए उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बीजेपी में हैं, जो Congress में हैं, जो कि ये मानते हैं कि इस समय जिस तरह से मोदी शाह की बीजेपी है वो पूरे देश को खाली कर रही है और बीजेपी को खुद समाप्त करने का उनका, उन्होंने खुद बीड़ा उठाया।
हम्म।
ये बीजेपी के आरएसएस के लोगों का खुद मानना है, क्योंकि एक होता है, एक होता है पाप और एक होता है पाप का बिल्कुल गढ़ा भरना। जिस तरह से मतलब अभी जब आप इंट्रोडक्शन भी दे रहे थे तो मैं सुन रही थी, कहीं पर एक रैली हो रही है डेमोक्रेसी को बचाने के लिए और कहीं पर एक रैली हो रही है जो बृजभूषण जैसे एक you know heinous crime करने वाले राक्षसों को, आप बेशर्मी ये देखिए कि टॉप से बॉटम बीजेपी में कोई मोरालिटी, कोई राजधर्म नाम की चीज बची नहीं है। तो ये तो देश के लिए, इस देश को बनाने के लिए तो हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उन्होंने अपनी जान नहीं दी थी। तो आज आप और मैं और आपके माध्यम से मैं आपके सारे दर्शकों को ये कहना चाहूंगी कि ये जो लड़ाई है इस समय, ये किसी पार्टी की लड़ाई नहीं है, ये देश को बचाने की लड़ाई है, ये हमारे बच्चों के भविष्य की लड़ाई है, ये महिलाओं की सेफ्टी की लड़ाई है।
ठीक, लेकिन लेकिन अभि अभिनंदिता जी, जैसे करिए आप लोगों की लड़ाई है, दिल्ली के लोगों की लड़ाई है, और दिल्ली के लोगों की लड़ाई आप कैसे लड़ेंगे जब आपके पास पावर होगी, और पावर आपके पास कैसे होगी जब आप अध्यादेश को रोक पाएंगे, और अध्यादेश आप कैसे रोक पाएंगे जब Congress का समर्थन आपको मिल पाएगा।
को मिल के
तो सारा खेल तो सारा खेल तो नंबर्स पे आ टिका है ना।
रवि जी,
उस नंबर्स के लिए तो आपको कहीं ना कहीं हो सकता है हाथ जोड़ने भी पड़े, हो सकता है Congress के सामने कोई शर्त रखे वो भी मानने पड़े। वो तो दिल्ली की जनता के लिए आप झुकने को तैयार हैं, उनकी शर्तों को मानने को तैयार हैं, क्योंकि Congress ऐसे तो नहीं मानने वाली, इतना तो तय है।
रवि जी, मैं आपकी बात को समझ रही हूँ और मैं आपको और आपके दर्शकों को ये आश्वासन देना चाहती हूँ कि हाथ जोड़ने और अपनी ईगो को हर्ट करने में उस तरह से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस समय जरूरी ये है कि दिल्ली की जो ये दिल्ली में जो ऑर्डिनेंस है उसको वापस लिया जाए, उसको राज्यसभा में, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसको राज्यसभा में उसको सपोर्ट ना मिले। जहां तक की बात Congress की है, Congress को, Congress में बहुत समझदार लोग हैं, वो अपने प्रकार से करेंगे। जब जनता का प्रेशर पड़ेगा, जब Congress को बहुत साफ एक चॉइस करनी होगी कि वो सिर्फ अपनी politics करना चाहते हैं वो, या वो देश के बड़े मुद्दों पे लोगों के साथ आना चाहते हैं, देश के साथ आना चाहते हैं। लेकिन मैं दोबारा ये बोल रही हूँ कि बातचीत जारी है, सब कुछ समय पे आपको बता दिया जाएगा।
हम्म ठीक है, ठीक है, बातचीत जारी है, बातचीत जारी है।
और
तेईस जून को जब Congress आम आदमी पार्टी पटना में इकट्ठा होंगे, वो बैठक हो रही है विपक्ष की, वहां ये मुद्दा होगा, वहां पे क्या स्टैंड होगा देखने वाली बात होगी।